नमस्कार Radio Hindustan के मेरे मित्रों, मैं आरजे उमा प्रभाकरन बोल रही हूँ। आज सोशल मीडिया में यूँ ही नज़र फेर रही थी तो मुझे एक आर्टिकल बहुत अच्छा लगा। मुझे लगा क्यों न मैं आपके साथ भी साझा करूँ, जो इस प्रकार है। संध्या का समय था, सरयू के तट पर राम, लक्ष्मण और भरत यूँ ही टहल रहे थे। भरत ने कहा, एक बात पूछूँ भैया? Mata kaikeyi ने आपको Vanvaas दिलाने के लिए मंथरा के साथ मिलकर जो षड्यंत्र किया था, क्या वह राजद्रोह नहीं था? उनके षड्यंत्र के कारण एक और राज्य के भावी महाराज और महारानी को चौदह वर्ष का Vanvaas झेलना पड़ा, तो दूसरी ओर पिता महाराज की दुखद मृत्यु। ऐसे षड्यंत्र के लिए तो मृत्यु दंड दिया जाता है, फिर आपने Mata kaikeyi को दंड क्यों नहीं दिया? राम मुस्काए, बोले, जानते हो Bharath, किसी कुल में एक चरित्रवान और धर्मपरायण पुत्र जन्म ले ले तो उसका जीवन उसके असंख्य पीढ़ी के पितरों के अपराधों का प्रायश्चित कर देता है। जिस मां ने तुम जैसे महात्मा को जन्म दिया हो, उसे दंड कैसे दिया जा सकता है Bharath? Bharath संतुष्ट नहीं हुए। उन्होंने कहा, यह तो मोह है भैया, और राजा का दंड विधान मोह से मुक्त होता है। कृपया एक राजा की तरह उत्तर दीजिए कि आपने माता को दंड क्यों नहीं दिया। समझिए कि आपसे यह प्रश्न आपका अनुज नहीं, अयोध्या का एक सामान्य नागरिक कर रहा है। अब राम गंभीर हो गए। कुछ क्षण मौन के बाद उन्होंने कहा, अपने संग साथियों के अपराध पर कोई दंड न देना ही इस सृष्टि का कठोरतम दंड है Bharath. Mata kaikeyi ने अपनी एक भूल का बड़ा कठोर दंड भोगा है। Vanvaas के चौदह वर्षों में हम चारों भाई अपने अपने स्थान से परिस्थिति से लड़ते रहे, पर Mata kaikeyi हर क्षण मरती रही।
अपनी एक भूल के कारण उन्होंने अपने पति को खोया, अपने चार बेटे खोए, अपना समस्त सुख सम्मान खोया और उस अपराध बोझ से कभी मुक्त न हो सकी। वनवास समाप्त हो गया तो परिवार के शेष सदस्य प्रसन्न और सुखी हो गए, पर वे कभी प्रसन्न न हो सकी। कोई राजा किसी स्त्री को इससे कठोर दंड क्या दे सकता है? मैं तो सदैव यह सोचकर दुखी हो जाता हूँ कि मेरे कारण अनायास ही मेरी माँ को इतना कठोर दंड भोगना पड़ा। राम के नेत्रों में जल उतर आया था और भरत, लक्ष्मण दोनों मौन हो गए थे। राम ने फिर कहा, और उनकी भूल को अपराध समझना ही क्यों भरत? यदि मेरा वनवास न हुआ होता तो संसार भरत और लक्ष्मण जैसे भाइयों के अतुल्य भ्रातृ प्रेम को कैसे देख पाता? मैंने तो केवल अपने माता पिता की आज्ञा का पालन मात्र किया था, पर तुम दोनों ने तो मेरे स्नेह में चौदह वर्ष का वनवास भोगा है। वनवास न होता तो यह संसार कैसे सीखता कि भाइयों का संबंध क्या होता है? भरत के प्रश्न मौन हो गए थे। वे अनायास ही अपने बड़े भाई से लिपट गए। राम कोई नारा नहीं है। राम एक आचरण है, एक चरित्र है, एक जीवन जीने की शैली है। अब अनुमति दीजिए उमा प्रभाकरण को, फिर मिलूँगी इसी तरह के छोटे छोटे किस्से कहानियों के साथ। तब तक कहते रहें जय Shree Ram और सुनते रहें Radio Hindustan. नमस्कार।